अध्याय दो देख रहे हैं, Understanding Secularism, धर्मनिरपेक्षता, इसको समझना, इसके बारे में बात करेंगे आज। अगर आप मान लीजिए आप हिंदू या मुस्लिम हैं और आप यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका जाते हैं या वहाँ के सिटीजन बन जाते हैं और वहाँ पर क्रिश्चियन लोग ज़्यादा हैं या कहें क्रिश्चियनिज्म, क्रिश्चियन फंडामेंटलिज्म या कहें कट्टरवाद, रूढ़िवाद ये ज़्यादा है, तो आप यूनाइटेड स्टेट्स के सिटीजन होने के बावजूद अगर आपको कोई घर किराए पे नहीं देता है, रेंट पे नहीं देता है, तो आपको कैसा लगेगा, कैसे फील करेंगे आप? आप आपका भेदभाव हो आपके साथ, आप क्या करेंगे? आपको कहा जाए कि भारत वापस चले जाओ, तो आप क्या चाहेंगे कि ऐसा आपके साथ हो? आप रिटेलिएट कर सकते हैं, गुस्सा कर सकते हैं, आपको इनजस्टिस लग सकता है, अमानवीय व्यवहार लग सकता है। भेदभाव जो है आपके रिलीजन के हिसाब से या फिर आपके धार्मिक बिलीफ, मान्यताओं के आधार पे ये गलत हो जाएगा। इसका मतलब ये है कि ये माना जाता है कि जितने भी रिलीजन्स धर्म के आधार पे डोमिनेशन है, दबाव है, इन सबको ख़त्म होना ज़रूरी है। यही धर्मनिरपेक्षता होती है। धर्मनिरपेक्षता निरपेक्ष जो बनाया है, निरपेक्ष पक्ष से बना है, बगैर किसी पक्ष से, कोई भी धर्म का पक्ष आप नहीं लेंगे। हिस्ट्री में अगर आप जाएं, इतिहास में जाएं, तो आपको बहुत सारे ऐसे उदाहरण मिल जाते हैं डिस्क्रिमिनेशन के। डिस्क्रिमिनेशन मतलब होता है भेदभाव, एक्सक्लूजन यानी कि बाहर करना कम्युनिटी से, प्रोसिक्यूशन मतलब सताना। सताना मतलब ये किस किस कारण से, धर्म के आधार पे। हिटलर का नाम आपने सुना होगा, बहुत बड़े ये विलन रहे हैं इतिहास में, जर्मनी के लीडर थे। इन्होंने लाखों ज्यूज को बड़ी बुरी तरीके से गैस चैम्बर में डाल के मारा। ज्यूज है यहूदी। अब यही यहूदी इजराइल में, यही यहूदी अपने इजराइल में मुस्लिम के साथ, गाजा एक इलाका आता है उसके साथ, क्रिश्चियन के साथ जो माइनॉरिटी वहां पर रहती है उनके साथ ये सेम बिहेवियर कर रहे हैं। अगर आप सऊदी अरब जाएंगे, जो मुस्लिम्स नहीं है क्योंकि वो मुस्लिम स्टेट है, वहाँ पर वो टेम्पल नहीं बना सकते, मंदिर नहीं बना सकते, चर्च नहीं बना सकते और पब्लिक पब्लिक प्लेस में वो पूजा भी नहीं कर सकते। लेकिन ऐसा अब है नहीं, सऊदी अरेबिया में मंदिर बन रहा है, ये सब चीज़ें चेंज हो चुकी है। तो अगर आप देखें कि यहाँ पर जो एग्जाम्पल दिया है, इसमें एक एक रिलीजियस, एक धार्मिक समाज के लोग दूसरे धार्मिक समाज के लोगों को, खास तौर पे जो कम लोग हैं, माइनॉरिटीज़ हैं, उनको या तो सताते हैं या उनके साथ भेदभाव कर सकते हैं, उनके साथ बुरा व्यवहार करते हैं। तो इन सब भेदभाव को ख़त्म करना, ये तब होता है जब एक रिलीजन अगर देश का ना हो। अगर देश मान लीजिए एक रिलीजन को मानता है, देश कहता है कि हमारा एक ही रिलीजन है, तब क्या होगा? तब कोई भी नहीं चाहता कि ये रिलीजन के बेसिस पे, क्योंकि रिलीजन जो है मेरा और मेरे भगवान का मसला है, इसमें और कौन आता है? आदमी तो वही होता है, इंसान तो वही होता है। तो हिंदुस्तान में ध्यान रखें, जो ये नागरिक हैं उनको उनके धार्मिक आधार पे, धार्मिक बिलीफ के आधार पे कोई भेदभाव नहीं किया जा सकता, कोई उनको सताया नहीं जा सकता, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जा सकता। तो जब हम हिंदुस्तान के संविधानों के बारे में बात करते हैं तो इसमें हम secularism की बात कर रहे हैं, धर्मनिरपेक्ष, धर्मनिरपेक्षता है क्या? हमारे जो भारत के संविधान में फंडामेंटल राइट यानी कि मौलिक अधिकार है, उसमें क्लियर दिया हुआ है, जो चौथा मौलिक अधिकार है उसमें दिया है कि जो धार्मिक स्वतंत्रता, मतलब आप freedom of religion, practising religion, इसका मतलब ये है कि ये आपको बचाता है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ये मानता है कि आपकी जो भी रिलीज, रिलीजियस बिलीफ हो, आपकी कोई भी धार्मिक मान्यताएं हो, किस तरीके से आप इसको मान्यता करेंगे, प्रोफेस करेंगे, बढ़ाएंगे, सब चीज़ें इसमें दर्ज है। यानी जो रिलीजियस फ्रीडम का की मान्यता है कि धार्मिक स्वतंत्रता हो पूरे देश में, यानी पावर जो सत्ता है वो अलग हो और सत्ता जो धर्म की है वो अलग हो। धर्म और प्रशासन, शासन ये कभी मिलाया नहीं जा सकता, ना इसको मिलाया जाए। यानी हिंदुस्तान में क्लियरली कहा गया है, कॉन्स्टिट्यूशन ने बताया गया है कि रिलीजन कुछ भी हो सकता है, हिंदू हो सकता है, मुसलमान हो सकता है। हिंदू वैसे सनातन धर्म होता है, मुसलमान इस्लाम धर्म होता है, ईसाई है, पर्शियन है, जुडाइज्म है, जैनिज्म है, सिखिज्म है, बहुत सारे धर्म है, ये अलग है। लेकिन Hindustan as a state, Hindustan as a country, यहाँ पर कोई भी रिलीजन नहीं है, सारे के सारे ये रिलीजन बराबर है। यानी कि जो भी गवर्नमेंट है उसका कोई रिलीजन नहीं है, उसके हिसाब से कोई भी रिलीजन को वो फेवर नहीं करती है, सारे धर्मों का वो सम्मान, सम्मान करती है, सारे धर्मों का आदर करती है। और उसके दृष्टि से, उसके चश्मे से देखा जाए तो ये जितने भी धर्म मैंने आपको दिखाए ये सब बराबर हैं और इन दोनों को अलग रखा जाए, धर्म को कभी भी की पॉलिटिक्स के साथ ना मिला जाए। तो क्यों ज़रूरी हो जाता है कि हम धर्म को देश की सरकार या पॉलिटिक्स से अलग रखें? एक एग्जाम्पल आपको देता हूं, फिर आप थोड़ा समझ पाएंगे इसको। मान लीजिए आपकी एक मेजॉरिटी गवर्नमेंट है, हिंदुस्तान की बात करें तो करीबन 80% से ऊपर हिंदू हैं, हिंदू धर्म को मानने वाले लोग हैं, चाहे उसमें कोई भी वर्ण व्यवस्था में लोग आते हो, लेकिन हिंदू पॉपुलेशन आप देखें 80% से ऊपर है। माइनॉरिटीज़ में क्या क्या आती है, मुस्लिम्स हो गए, ये करीबन 14-15% है। इसके अलावा आप सिख आ जाए 1.8% है, क्रिश्चियन हो गए करीबन 1% हो गए, और बुद्धिस्ट हो गए, जैनिज्म हो गए, कम कम परसेंटेज में है। अब ये हो सकता है कि जो हिंदू धर्म है ये बहुत बहुत बड़ा धर्म है, बहुत इज्जतदार धर्म है, बहुत रिस्पेक्ट की जाती है। लेकिन होता यह है कि जो मेजॉरिटी में इनमें कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं जो जो पूरी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि ये जो इनमें से जो कुछ लोग होंगे ये इन इन अपना धर्म चम, अपना पॉलिटिक्स चमकाने के लिए, अपना पावर लेने के लिए ये दूसरे धर्मों के बारे में के भेदभाव करेंगे या उनको दबाने की कोशिश करेंगे या उनके तरफ ध्यान ही नहीं देंगे, उनके तरफ ख्याल ही नहीं करेंगे। ये कोशिश करेंगे कि सारे पावर हिंदू धर्म वालों के पास आ जाए, सारा जो सत्ता है उनके पास आ जाए, बेनिफिट उनके पास आ जाए। ये कुछ लोग ऐसे होंगे, मुट्ठी भर होते हैं ऐसे, हर हर धर्म में होते हैं, वो करेंगे ऐसा, ये कोशिश हो सकती है। इसलिए ये रीज़न है कि धर्म को राजनीति से, प्रशासन से, गवर्नमेंट से अलग किया जाए। दूसरी चीज़ आपका अगर आपको बताऊं तो इसका क्यों सेपरेशन ज़रूरी है कि हर एक आदमी आदमी जो है वो अपने, हो सकता है कि हिंदू धर्म से खुश ना हो, मुस्लिम मुस्लिम धर्म में आ जाए, हो सकता है कोई मुस्लिम धर्म से खुश ना हो वो क्रिश्चियन बन जाए। कोई भी अपना रिलीजन चेंज कर सकता है। किसी और धर्म की लड़की से आपको प्यार हो जाता है, आप शादी कर लेते हैं तो आपका आप उसका रिलीजन आराम से चेंज किया जा सकता है। तो इसका मतलब ये है कि हर एक धर्म को ये देखें फ्रीडम टू इंटरप्रेट। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं इसमें कि अनटचेबिलिटी यानी छुआछूत, छुआछूत थी कि ये जो हमारी वर्ण व्यवस्था है उसमें जो अतिशूद्र थे उन उनको छूना भी गुनाह था, वो छू नहीं, वो अगर आसपास भी आ गए आ जाए कि भाई ये बड़ी दिक्कत वाली बात है। तो सती प्रथा थी जिसमें अगर विधवा हो जा, विधवा कोई हो जाती थी तो उसको पति के चिता पे ही जला दिया जाता था। अब आप देखें कि ये हिंदू धर्म में थे, धर्म में बाकायदा चल रहे थे, लेकिन जो राजा राममोहन राय वो भी हिंदू धर्म के थे, उन्होंने ये देखा उनको किस तरीके से इंटरप्रेट किया जाए, उनको ये समझ में आया कि ये गलत चीज़ें हैं। उन्होंने सती प्रथा के खिलाफ बहुत बहुत कोशिश की, क्योंकि उनको उनके ही धर्म के बहुत सारे लोग थे जिन्होंने मना किया कि नहीं सती प्रथा को चलने दो, औरतों का क्या होगा आदमियों के बाद, जलने दो इनको लकड़ियों में। लेकिन उनका इंटरप्रिटेशन राजा मोहन राय और बाकी जो सोशल एक्टिविस्ट थे उनका इंटरप्रिटेशन अलग था। तो ये दूसरा कारण हो जाता है कि धर्म धर्म को राजनीति से अलग करना पड़ता है। हिंदुस्तान के secularism की बात कर करें कि हिंदुस्तान में secularism का मतलब क्या है, धर्मनिरपेक्षता का मतलब यह है, सीधी सी बात यह है कि कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है, हिंदुस्तान का संविधान ये कहता है कि अगर एक धर्मनिरपेक्ष राज्य होगा उस तो वो देश के लिए कुछ कर पाएगा। क्या क्या चीज़ें कर पाएगा कि एक रिलीजियस कम्युनिटी जो होगी वो दूसरे को दबा नहीं पाएगी, डोमिनेट नहीं कर पाएगी, उनको ख़त्म करने की कोशिश नहीं करेगी। और कुछ मेंबर जो होंगे वो वो एक ही रिलीजियस कम्युनिटी में ऐसा ना हो कि एक कम्युनिटी ब्राह्मण है, एक कम्युनिटी शूद्र है, ऐसा मतलब इस तरीके की भावना नहीं आएगी। दूसरी चीज़ यह है कि जो देश है वो पर्टिकुलर रिलीजन के लिए नहीं कहेगा कि भाई आप यही मानो दूसरे नहीं मानो।
या ये ख़राब है, ये अच्छा है। तो एक एक एग्जाम्पल बताता हूँ मैं। एक बड़ी कम्युनिटी है, मेजॉरिटी कम्युनिटी है, और आपके पास एक छोटी कम्युनिटी है। अब ये बड़ी कम्युनिटी जो है वो छोटे कम्युनिटी को खा ना जाए, दबा ना जाए, ख़त्म ना कर दे, जो हमने हिस्ट्री में देखा है। इसी तरीके से इसी कम्युनिटी के अंदर जो दूसरी कम्युनिटी हो, मतलब इसी जैसे हिंदू धर्म में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र है, तो ऐसा ना हो कि ब्राह्मण जो है वो जो पिछड़ी जाति है उनको ख़त्म करने की कोशिश करें, उनको दबाने की कोशिश करें, डिस्क्रिमिनेट करने की कोशिश करें, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आम मतलब अगर हम इसको रियलिटी के तौर पे देखें तो शायद चीज़ें नहीं हो पाएंगी या समय लगेगा, लेकिन स्टेट का ये मानना है, कॉन्स्टिट्यूशन का ये मानना है कि ये गलत है, किसी के प्रति भेदभाव बिल्कुल जायज़ नहीं है, गलत है, चाहे आप किसी धर्म के खिलाफ करें, किसी गैर धर्म के, या अपने धर्म में किसी कम्युनिटी के खिलाफ करें। तो ये तीन चीज़ें आप समझ में आई आपको कि एक सेकुलर स्टेट ये चीज़ें प्रोवाइड कर सकता है, धर्मनिरपेक्ष, ठीक। अब इसका मतलब ये है कि जो देश है वो अपने आप को डिस्टेंस करता है, अपने आप को दूर करता है, किससे? रिलीजन से, और उसको करना चाहिए। यानी कोई भी रिलीजन के प्रति उसका उसका प्रेम ना हो, हो उनके आदमियों का हो सकता है, लेकिन ऐसा ना हो कि रिलीजन के हिसाब से ही सारी चीज़ चल रही है और हर एक रिलीजन को ही सपोर्ट किया जा रहा है, एक रिलीजन के बारे में ही बात की जा रही है। हमारे गवर्नमेंट स्पेसेस, जैसे अगर आप कोर्ट्स की बात कर लें या पुलिस स्टेशन की बात कर लें, गवर्नमेंट स्कूल की बात कर लें, गवर्नमेंट ऑफिसेज की बात कर लें, वहाँ पर कोई भी रिलीजियस चीज़ नहीं दिखेगी। यहाँ पर किसी धर्म का कोई सिंबल हो या किसी धार्मिक चीज़ का का आधार हो, वो सब नहीं होगा। यहाँ पर एग्जाम्पल देखिएगा, ये गवर्नमेंट हाई स्कूल है। यहाँ पर क्या हुआ, कुछ स्टूडेंट हैं, उन्होंने कहा कि कोई अगले समय, अगले मंथ में हमारे पास एक रिलीजियस फेस्टिवल होने वाला है, तो हम इसको करना चाहते हैं। टीचर ने कहा नहीं बेटा, ये गवर्नमेंट स्कूल है, यहाँ पर हर हर जाति का, हर प्रजाति का, हर रिलीजन का आदमी आता है, और रिलीजन जो है वो आपका पर्सनल बिलीफ है। आप अपने घर में जाइए, सेलिब्रेट करिए, आपको कोई मना नहीं करेगा। लेकिन अगर आप ये चाहते हैं कि स्कूल में हम किसी धर्म का फेस्टिवल मनाएं, किसी पर्टिकुलर धर्म का कोई रीति रिवाज मनाएं, तो गवर्नमेंट स्कूल में ये नहीं हो सकता, ये पॉसिबल नहीं है। आपका क्रिश्चियन स्कूल है, आप आप गुड फ्राइडे मनाइए, आपका मदरसा है, आप ईद मनाइए, आपका आश्रम है, आप होली मनाइए, दिवाली मनाइए, ये आपको स्वतंत्रता है, संविधान देता है। लेकिन जब प्राइवेट स्कूल की बात आती है, जैसे मैंने आपको कहा कि प्राइवेट स्कूल है, प्राइवेट स्कूल है क्योंकि वो प्राइवेट स्कूल है, वो कुछ पक्ष चला रहा होता है, कोई समाज चला रहा होता है, कोई ग्रुप चला रहा होता है, तो वो वो प्रेयर अपने उसमें करा सकते हैं, संस्कृत में करा सकते हैं, उर्दू में करा सकते हैं, इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन जहाँ तक सरकार की बात आ रही है, सरकारी संस्थाओं की बात आ रही है, वहाँ पर कोई भी रिलीजन ऐसा नहीं होगा जिसके बारे में बात होगी या उसको सब सब रिलीजन के बारे में बात होगी, किसी को प्रेफरेंस नहीं दी जाएगी, उसी के बारे में नहीं बात की जाएगी। ये पहली चीज़ समझ में आ गई आपको कि कैसे पहली चीज़ जो है कि स्ट्रेटेजी ये है कि रिलीजन से अलग किया जाए। सरकार को ये करना है, प्रशासन को ये करना है, कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि आपको अलग करना है। दूसरी चीज़ ये है कि कोई भी डोमिनेशन जो हो रहा है, यानी कोई कोई नॉन इंटरफेरेंस ना हो। Prevent the above domination is through a strategy of non interference. इसका मतलब क्या है, देखिए, अगर आपको बाकी सारे सेंटिमेंट्स, रिलीजन के सेंटिमेंट्स, उनकी भावना की आदर का आदर करना है, तो स्टेट ये कर सकता है कि वो कई रिलीजियस कम्युनिटी को कुछ फेवर दे सकता है। जैसे मैं आपको बताता हूँ, ये साहब जो है हेलमेट पहनते हैं, लेकिन सिंह साहब है, ये सिख है, पंजाबी हैं, ये जो सिख है ये इनकी धर्म में है कि ये पगड़ी पहनते हैं। अब ये पगड़ी पहनते हैं तो यहाँ पर इनको हेलमेट पहनने के लिए बाध्यता नहीं दी जा सकती। इसका मतलब ये है कि गवर्नमेंट ने ये एक लीवरेज दी हुई है, एक एक्सेप्शन दिया हुआ है कि आप सिंह साहब हैं, आपके धर्म में जो क से चार पांच चीज़ें आती हैं, इसमें जो पगड़ी है वो बहुत ज़रूरी है, इसके बगैर काम नहीं चलेगा। तो आपको हम हेलमेट ना पहनेंगे तो हम आपके ऊपर कोई चालान नहीं होगा। तो दूसरी चीज़ आपने देखी। तीसरी चीज़ ये है कि कैसे जो मैंने आपको डोमिनेशन का बताया उसमें इंटरवेंशन भी कर सकती है। अब आप बोलेंगे ये तो ये तो कॉन्ट्रडिक्शन हो गया। अभी आप कह रहे थे कि कि जो सरकार है, गवर्नमेंट है, वो रिलीजन से दूर रहे, रिलीजियस की रिलीजन की बात नहीं कर रहे। अब आप कहने लगे कि आप सरकार जो है रिलीजन की कोई भी बात होगी उसमें इंटरवीन भी कर सके, ये तो कॉन्ट्रडिक्शन हो गया ना। मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूँ। अनटचेबिलिटी थी, जैसे मैंने आपको सती प्रथा बताई थी, यानी ये होता था कि हिंदू ही रिलीजन में जो अपर कास्ट थे, अपर कास्ट लोग हैं, वो लोअर कास्ट शूद्र अति, अति शूद्र को वो उनके उनके हाथ का पानी भी नहीं पीते थे, उनको दूर रखते थे और उनके कुएं अलग होते थे, उनकी जगह अलग होती थी, उनके मंदिर अलग होते थे। अब देखें कि अगर सरकार इसमें नहीं आती, बीच में नहीं आती, तो ये अनटचेबिलिटी आज तक चलती रही थी, क्योंकि ये तो दिमाग में भर गई लोगों के। अब इसको कैसे हटाया जाएगा? तो जब ये फंडामेंटल राइट वायलेट हो रहा है लोअर कास्ट का, अब इनको लोअर कास्ट नहीं कहना चाहिए, हर आदमी बराबर है, लेकिन क्योंकि इसमें कहा गया इसलिए मैं कह रहा हूं, जो पिछड़ी जाती है, अतिशूद्र लोग होते हैं, ये तो पीछे ही रह जाते हैं। तो इसके लिए मतलब लॉ बनाना पड़ा और लॉ ने ये कहा कि अगर ये आप ये देखिएगा कि ये जो छुआछूत की भावना है बिल्कुल खिलाफ है हमारे मौलिक अधिकारों के, तो इस कारण से देश को इसमें आना पड़ा, इंटरवीन करना पड़ा, इंटरफेयर करना पड़ा, बीच में आना पड़ा। इसका मतलब ये है कि जहां पर उनको लगता है कि गलत चीज हो रही है वहां पर स्टेट को आना पड़ता है।
इसके बाद सपोर्ट दिया जा सकता है, जैसे मैंने कहा कई ऐसे, ऐसी रिलीजियस कम्युनिटीज़ हैं जो अपने कॉलेज खोल सकती हैं, स्कूल खोल सकती हैं, उनको सरकार पैसा दे सकती है, क्योंकि उनका एक भाषा है, उनकी संस्कृति है, उनका हेरिटेज है, उसको बचाने के लिए सरकार उनकी मदद कर सकती है। ये हिंदुस्तान में ऐसा पॉसिबल है, कॉन्स्टिट्यूशन में पॉसिबल है। तो हम देखें कि हमारा जो धर्मनिरपेक्षता है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का जो जो बाकी और देश हैं उनसे क्या अलग होता है। जैसे यूनाइटेड स्टेट्स के धर्मनिरपेक्षता की बात करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पर देखें जितने यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में है, जितने भी लोग हैं वो अपना स्कूल की शुरुआत करते हैं एक प्लेज ऑफ एलिजियंस। इसमें यह होता है, एक वर्ड है अंडर गॉड। इस प्लेज में जब वो सुबह एक प्लेज लेते हैं वहाँ पर अंडर गॉड करके है। ये साठ साल हो गए इसको गवर्नमेंट स्कूल, अब इसमें अब साठ साल हो गए, अब ज़रूरी नहीं है कि ये प्लेज करे, कई लोग इस प्लेज को करें क्योंकि इसमें अंडर गॉड आता है। तो अगर ज़रूरी नहीं है कि अगर कोई नहीं करना चाहता, कोई बच्चा नहीं इसको बोलना चाहता, तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वो एग्जेम्प्ट किए जा सकते हैं, किए गए हैं। यहाँ पर यह किया गया कि चर्च और देश, ये फर्स्ट अमेंडमेंट जो यूएस कॉन्स्टिट्यूशन का हुआ, इसमें गारंटी किया गया कि जो चर्च है और देश, यानी जो आपका धर्म है और जो देश है, देश का प्रशासन है, देश के स्कूल है, वो अलग है। आप किसी को फोर्स नहीं कर सकते कि सुबह सुबह आप प्रार्थना करें, आप संस्कृत में श्लोक दें या फिर उर्दू में कोई भाषा बोले, ऐसा नहीं ज़रूरी है। आप नहीं करना चाहते मत करिए, इट्स ओके. तो ये अंतर है थोड़ा सा, लेकिन इसमें जो ऑब्जेक्टिव्स है वो बिल्कुल क्लियर है। होता क्या है कि जब भी हम एक धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक देश की बात करते हैं तो यहाँ पर सरकार को अलग रहना पड़ता है और रिलीजन को अलग रहना पड़ता है। ये ज़रूरी है। जो पहली, जो पहला अमेंडमेंट मैंने अभी अभी आपसे अर्ज़ किया, जो आप, जो विधायिका, जो लॉज इनमें बनाया, इसका मतलब ये था यूएस कॉन्स्टिट्यूशन में कि एक ऐसा एस्टैब्लिशमेंट हो respecting an establishment of religion. और इसका मतलब ये है कि इसका देखिए दो दो चीज़ें आ गई इसमें, रिस्पेक्टिंग एंड एस्टैब्लिशमेंट रिलीजन, यानी कोई भी कोई भी ऐसा लेजिस्लेचर वो किसी रिलीजन को, धर्म को किसी उस यूनाइटेड स्टेट के देश का रिलीजन नहीं बना सकता, पहली चीज़ तो ये है। और दूसरा ये है कि रिलीजन और देश या सरकार ये अलग रहेंगे, यानी ना तो देश रिलीजन के मैटर में इंटरफेयर करेगा, ना रिलीजन देश के कामों में इंटरफेयर करेगा। फिर से मैं समझाता हूँ, यूनाइटेड स्टेट्स का जो स्टेट है, स्टेट मतलब समझ लीजिए आप सरकार की बात करें, सीधी सी बात मतलब ये है, रिलीजन अलग हो गया तो रिलीजन स्टेट के काम में इंटरफेयर नहीं कर सकता, स्टेट रिलीजन के काम में इंटर नहीं कर सकता, क्योंकि पहले ज़माने में इतिहास में देखा गया है कि चर्च के ऊपर ही सारी सत्ता चलती थी। इंडियन स्टेट में इसमें थोड़ा सा अलग है। फर्स्ट अमेंडमेंट में यूनाइटेड स्टेट्स में कह दिया गया कि ये नहीं हो सकता। हिंदुस्तान में क्या है, थोड़ा अलग है। इसमें क्या है कि हमारे पास इतना, जैसे यूनाइटेड स्टेट्स में मैंने कहा बड़ी स्ट्रिक्ट सेपरेशन है, स्टेट अलग रिलीजन अलग, उनके बीच में एक बड़ी दीवार है, कोई इंटरफेरेंस नहीं कर सकते, क्योंकि बहुत कार्यक्रम हुए, बहुत कांड हुए, बहुत इतिहास में ऐसी चीज़ हुई, तो फर्स्ट अमेंडमेंट किया गया। हिंदुस्तान की तरफ अगर आप आए तो यहाँ पर स्टेट और रिलीजन में, स्टेट रिलीजन में इंटरफेयर कर सकता है। जैसे मैंने आपको बताया कि सती प्रथा, अनटचेबिलिटी, तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ने जो एक बहुत बुरी प्रथा थी अनटचेबिलिटी, वो उसको हटाया गया, सरकार ने इसमें इंटरफेयर किया और उसको कानून बना के उसको बताया कि ये गलत है और इसके लिए कानून पास किया कि ये पनिशेबल अंडर लॉ है। तो अभी चीज़ें ठीक हुई हैं, कई चीज़ें ऐसी हैं जो अभी भी करनी है। हिंदुस्तान का जो स्टेट है वो सेकुलर है, कोशिश ये करता है कि कोई भी रिलीजियस डोमिनेशन ना हो। हिंदुस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन ये गारंटी करता है मौलिक अधिकार जो हमारे सेकुलर प्रिंसिपल पे हो, यानी कि धर्मनिरपेक्ष आधार पे हो। लेकिन फिर भी यहाँ पर चीज़ें चल रही हैं, प्रैक्टिकली देखा जाता है कि ये है, लेकिन हम कोशिश करेंगे और हम हम और आप, क्योंकि हम लोग सीख रहे हैं, पढ़ रहे हैं कि हर धर्म का आदमी हमारा हमारा एक जैसा है, हम लोग सब एक बराबर है, कोई भी धर्म मानने वाला हमसे अलग नहीं है, सब इंसान है, वो अपने घर में जो करता रहे करता रहे, ठीक। इसका मतलब आपका, आप एक एल्डर ब्रदर है और यंगर ब्रदर है, तो बड़े ब्रदर का काम होता है छोटे भैया का काम करे, मदद करे। तो अगर आप हिंदू हैं तो मुसलमानों की मदद करिए, अगर आप हिंदू हैं तो सिखों की मदद करिए, अगर आप हिंदू हैं तो आप क्रिश्चियंस की मदद करिए। तो आप बड़े हैं, आपका फ़र्ज़ बनता है, आपका धर्म बनता है, क्योंकि आप बहुसंख्यक हैं, तो आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप जो भी दूसरे रिलीजन के बारे में की बात है उनको समझने की कोशिश करें, उनसे रिस्पेक्ट करें, क्योंकि संविधान भी यही कहता है, भारत की सरकार के ऊपर भी यही बाध्यता है। तो अगर आप गलत तरीके से अपने भाई को मारेंगे, पीटेंगे या गलत काम करेंगे तो आपके बड़े भाई होने की जो हैसियत है वो हैसियत कहीं भी नहीं रह जाएगी, ठीक। यही बेसिकली आपका क्रक्स है। मैं एक एग्जांपल आपको देता हूँ। 2004 फरवरी में एक फ्रांस में एक लॉ पास किया गया। इसमें यह था कि कोई भी कोई भी रिलीजियस तरीके की चीज़ चेहरे पे नहीं पहनी जा सकती या रिलीजियस साइन नहीं दिखाया जा सकता, सिंबल। जैसे लड़कियां जो होती हैं, मुस्लिम लड़कियां, वो हेड हेड स्कार्फ बांधती हैं, या जू जो है वो स्कल कैप पहनते हैं, क्रिश्चियन जो है वो क्रॉस लगाते हैं। अब इसके ऊपर बड़ा बड़ा रेजिस्टेंस हुआ जो बाहर से आए थे, क्योंकि कई ऐसे ऐसे अल्जीरिया से लोग आए, ट्यूनीशिया से आए, मोरक्को से आए, ऐसे ये जो देश है ना, ये एक्चुअली माइग्रेटेड लोगों से बसे हुए हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ कि लोग अपना वापस जाने लगे। तो फ्रांस ने देखा कि अरे हमारी तो लेबर स्केर्सिटी हो गई, हमारे यहाँ जो लोग काम करने वाले हैं ये लेबर्स थे, अल्जीरिया, ट्यूनीशिया, मोरक्को से जो लगाए थे वो छोटे काम करते थे, छोटे काम कर भी रहे हैं और इसी से इनके देश चलते हैं। अब आप पूरे कनाडा को ले लीजिए, यूएसए को ले लीजिए, देश इन्हीं माइग्रेंट से चलते हैं।
तो फिर उनको समझ में आ गया कि अगर हमने लेबर क्राइसिस हो गया क्योंकि लोग तो चले गए, तो कभी कभी आप ऐसा लॉ बना देते हैं जिससे आप आप अपनी जिस लकड़ी में बैठे उसी को कांटे लगते हैं। तो ये बात हुई इस चैप्टर की। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी सभी की।